नमस्कार दोस्तों, सो BHU Agriculture की टीम की तरफ से आप सभी को mission 2020 के अंतर्गत ये आपको कई सारे टॉपिक्स बताए जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। तो मैं लेके आ गया हूँ आपको मेंटल एबिलिटी का जो सेगमेंट है, मेंटल एबिलिटी का एपिसोड है, उसके अंतर्गत पहला टॉपिक जो है कैलेंडर, उसको मैं आपको समझाऊंगा। सो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन पहले स्टार्ट कर लेते हैं, क्वेश्चन से कुछ आइडिया लग जाएगा। क्वेश्चन जो है, today is Monday, after 61 days it will be. ये क्वेश्चन आ भी चुका है मेंटल एबिलिटी में और ये BHU के एग्ज़ाम के, एग्रीकल्चर के एग्ज़ाम में। तो इसका आंसर सैटरडे है। और कैसे है, और ये या तो इस टाइप के और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे 65 डेज़ कर दिया या कुछ भी कर दिया, तो बस आप जानेंगे, सिंपल सा चीज़ है। आपको पता है कि हर 7 डेज़ बाद सेम डेट आता है। सो जैसे कि यहाँ पे पहले आज मंडे दिया गया है, तो 61 डेज़ हमको पता, 61 डेज़ पता करना है, तो 7 का मल्टीपल आप देखेंगे, सेवन नाइन जा sixty three, so sixty three days बाद फिर से मंडे हो जाएगा, हर 7 दिन बाद होता है तो उसका मल्टीपल है। तो सिक्सटी थर्ड क्या है, मंडे है, तो सिक्सटी सेकेंड उसके एक दिन पहले संडे और एक दिन और पहले सिक्सटी फर्स्ट हो जाएगा सैटरडे। या तो आप ऐसे कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली डिवाइड करके भी देख सकते हैं, जो नियरेस्ट होगा उसके आसपास आप जाके उसको मतलब कर सकते हैं, वन डे प्लस माइनस जो भी है आपको रिक्वायर्ड जो है। सो ये आप निकाल सकते हैं। ये क्वेश्चन आया भी है। और नेक्स्ट है ऑड डे का कॉन्सेप्ट है। पहले तो हम ये आपको बता देते हैं कि होता क्या है कि जैसे आपका ये आज जो डेट है उसके बाद आज ही का डेट जो है, जैसे आज मान लीजिए ट्यूसडे है, तो नेक्स्ट ईयर सेम डेट को क्या होता है कि एक दिन प्लस हो जाता है, एक दिन ऐड हो जाता है, तो वो वेडनेसडे हो जाएगा। बट इसमें कुछ कंडीशंस है, जैसे कि आपका जैसे ये जो ईयर है, अगर ये आपका क्या कहते हैं लीप ईयर है, तो लीप ईयर में क्या होता है, टू ऑड डेज हो जाते हैं, एक वो जो 29 वाला जो है वो एक्स्ट्रा हो जाता है, तो वो जो डे है। लेकिन आपको एक चीज़ और ध्यान में रखना कि जो आपका ये फेब्रुअरी है ना, फेब्रुअरी में होता है, तो उसके पहले का जो डेट है, जैसे जनवरी वगैरह में है, तब वहाँ से आप ले रहे हैं तब आपको वो ऐड होगा। अगर मार्च से गिन रहे हैं तो फिर वो ऐड नहीं होगा, फिर वन डे ही प्लस होगा। तो ऑड डे का कॉन्सेप्ट ये है, वन डे ऐड होता है। अगर टू डे कब ऐड होगा, जब आपका लीप ईयर होगा और आपको जैसे जनवरी फरवरी यहाँ से स्टार्ट किया, फिर इस डेट के बारे में बात कर रहा है, तो मार्च से कर रहा है तो फिर वो नहीं होगा, वो ऐड नहीं होगा, फिर वन डे बस ऐड होगा। तो ये आप देख सकते हैं ऑड डे का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो जैसे फाइव मैंने एग्जांपल दिया है, five January two thousand eighteen is Tuesday, तो 2019 जो हो जाएगा ये वेडनेसडे हो जाएगा, ऐसे कर सकते हैं आप। इसके बाद है ऑड डे का, जैसे लीप ईयर को आप कैसे पहचानेंगे कि ये लीप ईयर, तो लीप ईयर आपको पता है कि 366 डेज होते हैं, और आप डायरेक्टली कोई भी ईयर को बता सकते हैं कि ये लीप ईयर है कि नहीं, उसको 4 से डिवाइड कीजिए। अगर वो सेंचुरी नहीं है, सेंचुरी कहने का मतलब जैसे कि फोर हंड्रेड, एट हंड्रेड, जैसे वो जो एक पूरा साल होता है, शताब्दी जिसको बोलते हैं, अगर वो ऐसा नहीं है, नॉर्मली कोई ईयर है उसको डिवाइड कर रहे हैं 4 से डिवाइड, पूरा डिवाइड हो जा रहा है, तो वो आपका लीप ईयर होगा।
अगर वो सेंचुरी है, जैसे कि 400 का मतलब आपको मल्टीपल होना चाहिए तो भी वो लीप ईयर होगा। जैसे कि 400 का मल्टीपल आप ये समझ लीजिए, 400 है, 800 है, 1200 है, फिर 1600 है, 2000 है, ये सब लीप ईयर हैं, जो ये सेंचुरी वाले हैं जो 400 से होते हैं। और इसके अलावा जो है वो सब नॉन लीप ईयर है। तो ये आप पता कर सकते हैं कि कौन से लीप ईयर हैं, कौन से लीप ईयर नहीं है। जो मैंने आपको बताया अभी कि टू ऑड डेज होते हैं एक when a leap year is there. So ten January 2020 is Sunday. अब ये 2020 आपको पता है कि लीप ईयर है, तो नेक्स्ट ईयर जो 10 जनवरी 2021 होगा उसमें वैसे तो नॉर्मली एक दिन ऐड होना चाहिए, संडे से आपका मंडे हो जाना चाहिए, बट ये लीप ईयर है 2020 तो दो दिन ऐड हो जाएगा, एक वो 29 वाला भी ऐड हो जाएगा, तो फिर आपके पास ये ट्यूसडे हो जाएगा, दो दिन ऐड हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इससे रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चन भी बता देता हूँ एक, जैसे कि 10 March 2020 is Saturday and 10 March 2021 is Sunday. एक दिन ऐड हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मार्च से आपको वो देखा गया है, ना कि फेब्रुअरी वहाँ पे नहीं किया, भले ही वो 2020 आपका लीप ईयर है, because it is due to the extra odd day that is 29 Feb. हाँ, तो वो जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इसका, इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है वो, ठीक है ना। तो जिसमें फेब्रुअरी काउंट हो रहा है तब आपको दो ऑड डे हो जाएंगे। एक क्वेश्चन ये कई बार पूछा गया, how many days are there in X weeks X days. So day हमको पता करना है, तो एक वीक में सेवन होते हैं, तो स-, आपको एक्स वीक्स में कितने हो जाएंगे, सेवन एक्स प्लस और एक्स डेज है, तो seven x plus x eight, eight x हो जाएगा इसका आंसर। एक और क्वेश्चन है आपका, on eighth Feb two thousand five it was Tuesday. अब यहाँ पे फेब्रवरी को आपको देखो काउंट कर रहा है, what was the day of the week on eight Feb two thousand four. So अब ये 2000, अ, उल्टा आपको क्वेश्चन पूछा, एक बार ध्यान दीजिए, इट वॉज ट्यूसडे पर दे दिया गया कि 2005 में आपको फेब्रवरी है, तो what was the day on, एक दिन एक साल पहले पूछ रहा है, तो हमको पता करना कि जो 2004 है वो हाँ डायरेक्टली डिवाइड हो जा रहा है टू से, सॉरी फोर से, तो वो मतलब कि आपका लीप ईयर है। और वहाँ पे फेब्रवरी को भी काउंट किया है, मतलब दो और डेज ऐड किया होगा तब जाके ये, अ, 2005 का ये आपका डेट आ रहा है और डे आ रहा है ट्यूसडे। तो टू डेज अगर हम माइनस कर लेते हैं, ये जो डेट दिया गया है एट फेब 2005 जो ट्यूसडे है उसमें से माइनस टू कर देंगे आप, माइनस टू डेज जो कर देंगे तो आपका संडे आ जाएगा और यही आपका आंसर होगा। ये आपको दिख रहा होगा। So Tuesday 2005 minus two days is Sunday. काफ़ी सिंपल है, बस थोड़ी सी चीज़ें हैं समझने की। एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, आप इसको सॉल्व करके आप कमेंट बॉक्स में हमको बताइएगा कि इसका आंसर क्या है। If six March 2005 is Monday, what was the day of the week on six March 2004। एक साल फिर से पहले आपको पूछा है, ठीक है ना, सेम टाइप क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा डिफरेंस किया है, तो आप बता सकते हैं इसका answer. Sunday, Saturday, Tuesday, Wednesday, ये ऑप्शन है आपके पास। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जल्द अपना प्रैक्टिस आप सही से रखिए, कैलेंडर से भी क्वेश्चन आते हैं कई सारी चीज़ों से। तो ये टॉपिक लगभग मैं अब मेन चीज़ जो जो क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको बता दिया हूँ, बस यही क्वेश्चन आते हैं इससे रिलेटेड। और बाकी इससे नेक्स्ट जो मैं बता देता हूँ इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है क्लॉक। घड़ी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसमें थोड़ा कन्फ्यूज़न रहता है बहुत लोग को। सो, इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ये पता ही होगा कि ये जो टोटल बारह घंटे जो होता है ना, ये पूरा जब एक पूरा घूमेगा, एक जो घंटे का पूरा या फिर मिनट का ले सकते हैं, पूरा जो घूमता है एक राउंड पूरा रेवोल्यूशन सॉरी, तो वो 360 डिग्री आपको बनाएगा। तो एक चीज़ आप हमेशा ध्यान दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 55 minute spaces are gained by minute hand in 60 minute. ये आप ध्यान रखिए, इसका कॉन्सेप्ट मतलब कि आपको बस ये ध्यान रखिए कि वह तो वैसे इसको एक्सप्लेन करने में ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बस ये ध्यान रखिए कि 55 minute spaces are gained by minute hand in 60 minute. तो वन मिनट स्पेस हमको अगर करना है तो उसके लिए 65 अपॉन 55 मिनट लगेगा। अब ये इस टाइप के इसमें क्वेश्चन जो आते हैं जिस टाइप के वो मैं वो बता देता हूँ आपको। एट व्हाट टाइम बिटवीन, मान लीजिए एट है, eight and nine o'clock clock hands are together, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आर इन अपोजिट डायरेक्शन, उनके हैंड अपोजिट डायरेक्शन में है, या फिर स्ट्रेट लाइन में है बट नॉट टुगेदर, मतलब एक तरह से अपोजिट ही बोल रहा हूँ आपको। तो इसके ऊपर क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करके आपको जाना है और ये बता देता हूँ कि कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है, at what time between two and three o'clock will the hands of the of a clock be together, मतलब कि दो और तीन बजे के बीच में कौन सा ऐसा समय होगा जहाँ पर दोनों कांटे जो होंगे घड़ी के कांटे वो ए, मतलब कि एक साथ हो गए। तो इसमें मैं जैसे आपको बताया था ना कि बस आपको क्या करना है कि दस, अब आपको देख रहे हैं कि जब दो बजे हैं, बस पहला वाला आपको देखना है, दो और तीन जो बीच बोल रहा ना, आप पहले वाले फोकस कीजिए। दो क्लॉक बोला ना, तो दो क्लॉक में देखिए क्या होता है, दो क्लॉक में मिनट वाला ट्वेल्व में रहता है और ये आवर वाला आपका इसमें रहता है, टू में रहता है। तो कितने मिनट का डिफरेंस इसमें दस मिनट का है। मैं आपको बताया था कि एक मिनट स्पेस द एक मिनट स्पेस के लिए sixty upon fifty five minute आपका ये गेन करता है। सो दस मिनट के लिए आपको कितना ये हो जाएगा, मिनट लगेगा, दस मिनट, दस मिनट स्पेस जिसको बोलेंगे उसको गेन करने के लिए, तो इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो जो ये आ जाएगा। और ये आप फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं, इसको मिक्स फ्रैक्शन बोलते हैं, उसमें चेंज कर लेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा ten whole ten upon eleven minute past two. जो पहला था उसी में बस आपको पास्ट लगा देना है बस। तो ये दस मिनट के लिए होगा, जो इसमें डिफरेंस है बस वही। फिर एक क्वेश्चन आता है आपका कि फोर और फाइव ओ क्लाक के बीच में will the hands be in opposite direction. अब आपको बोल रहा है कि वहाँ पे क्या बोला गया था कि एक साथ रहते हैं, तो एक साथ के लिए हमने देख लिया था कि जो मिनट का डिफरेंस है उसके बस आप कितने मिनट का उनमें आपस में गैप है उतना हमको मल्टीप्लाई करना था उतने मिनट से, sixty sixty upon fifty five में। बट इसमें क्या है, अब आपको अपोजिट बोल रहा है, तो पहले हम शुरू में देखेंगे पहले कहाँ पे है कांटा, पहले चार बजे में, तो चार बजे मतलब कि चार यहाँ पे आवर है और वहाँ पे मिनट वाला ट्वेल्व में है, तो कितनी ऑलरेडी पहले से ट्वेंटी मिनट का स्पेस पहले तो इन लोग का ए, मतलब कि दूर है आपस में, ठीक है, अब एक दूसरे से। तो ये ट्वेंटी मिनट पहले वो आपस में आने के लिए करेगा, फिर अपोजिट मतलब क्या होता है कि जस्ट थर्टी मिनट का डिफरेंस होना चाहिए, थर्टी मिनट स्पेसेस मतलब कि होगा तभी अपोजिट होगा। आप कहीं पे भी देख सकते हैं। तो प्लस थर्टी आपको और करना होगा, पहले तो वो एक साथ आने के लिए हो जाएगा ट्वेंटी मिनट्स और प्लस अपोजिट करने के लिए थर्टी मिनट, तो आप ट्वेंटी फिफ्टी मिनट्स आपके पास टोटल हो गया, ठीक है। तो आपको बस उसी जो सिक्सटी अपॉन फिफ्टी फाइव जो फ्रैक्शन है उसी में से आपको फिफ्टी मल्टीप्लाई कर देना है। मिनट पास्ट फोर जो आपका फोर है पहले जो है बस उसमें रख देना है फिफ्टी। तो आपको ये अब मल्टीप्लाई या कट करके आप देख सकते हैं ये फ्रैक्शन आपका आ जाना चाहिए। जैसा भी ऑप्शन में होगा वैसे कर दीजिएगा, मिनट पास्ट फोर जो भी होगा, ये हो गया। इसके बाद एक और क्वेश्चन है, at what time between nine and ten o'clock will the hands be together. अब वहाँ पर क्या था, जैसे अभी पिछले वाले में मैं आपको चार बजे हुए थे, अब यहाँ पे नौ नौ बजे है ना, और फिर से वही क्वेश्चन जो पहले वाले में था कि दोनों साथ में करना है। तो अब यहाँ पे इसको कितने मिनट लगेंगे, या मिनट वाला अब यहाँ पे आपको पूरा इसको घूमना पड़ेगा, यहाँ से जो ट्वेल्व में है उसको नाइन तक आने के लिए कितना फोर्टी फाइव मिनट स्पेसेस लगेंगे, और वही आपको फिर सिक्सटी अपॉन फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है, forty nine whole one by eleven minute past nine आपका आंसर आ जाएगा। सो ये आप ऐसे निकाल सकते हैं, काफ़ी आसान पड़ जाएगा अगर आपको ये चीज़ पता है, नहीं पता तो काफ़ी मुश्किल हो जाती है, पता नहीं चलता क्या करना है। फिर एक और क्वेश्चन है, ये इम्पोर्टेंट कह सकते हैं क्योंकि इससे भी क्वेश्चन आ सकता है। The hands of a clock be in the same straight line but not together, मतलब वो आपको बोल रहा है कि एक ही स्ट्रेट लाइन में है, मतलब 180 डिग्री आप कह सकते हैं, बट नॉट टुगेदर, मतलब एक तरह से अपोजिट बोला जा रहा है, लेकिन इसका कुछ अलग ही कॉन्सेप्ट रहता है। तो आपको बस ये है कि ये आप ये फार्मूला यूज़ कर लीजिएगा, five x minus thirty into twelve by eleven, इस तरह के केस में याद रखिएगा। बाकी वो sixty sixty upon fifty five वो अल्टीमेट है, वो उसी का आपको यूज़ करना है। इसमें भी कर सकते हैं, लेकिन हमको अभी बहुत टाइम लग जाएगा उसको बताने में। तो इसका डायरेक्ट फार्मूला है five x minus thirty into आपको ये ब्रैकेट में है और इंटू ट्वेल्व अपॉन इलेवन। तो एक्स क्या है, जो पहला वाला आपको दिया गया, जैसे मान लीजिए कि वो आठ और नौ के बीच में, तो आठ आठ वाला जो है वो आपको करना है। सो बिटवीन, जैसे एग्जांपल है, between eight and nine hands of a clock be in the same straight line but not together. तो आपको डायरेक्ट फार्मूला यूज़ करना है, एक्स के यहाँ पर एट रखना है, वो आ जाएगा पूरा आपका one twenty by eleven minute past eight. बस जो पहला था उसके बाद मिनट पास्ट लगा देना, ये आपका हो जाएगा ये क्लॉक का। तो काफ़ी इजी तरीके से मैंने बताने की कोशिश की है। जो क्वेश्चन आते हैं बस उनमें आपको फोकस करना है, किस टाइप आते हैं। वैसे तो कितने सारे हो सकते हैं, उनमें मत जाइए, जो आते हैं जो पैटर्न है उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। ये क्लॉक वाले हैं, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं, मतलब कि बैक करके जहाँ पे समझ में नहीं आया है, वैसे डायरेक्टली हम लोग से कांटेक्ट भी कर सकते हैं। सो ये जो दो टॉपिक्स हैं इनको कवर किया। अभी और बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिनमें कन्फ्यूज़न होता है, जिनमें ट्रिक्स अवेलेबल हैं, वो मैं आपको अभी बता दूंगा। तब तक ये हमारे चैनल से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अभी बहुत सारे वीडियो लगातार आने वाले हैं, सो आपको पता चल जाएगा कि कब, वो बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा तो नोटिफिकेशन आ जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।